हेलो विद्यार्थियों, आज के lecture video में पुनः आपका स्वागत है। आज के lecture video में हम लागत की अवधारणा के बारे में समझेंगे। इसमें खास तौर से अल्पकालीन लागतों के बारे में जानेंगे। सबसे पहले हम लागत का अर्थ समझते हैं कि फर्म की लागत क्या होती है। एक उत्पादक को किसी वस्तु का उत्पादन करने के लिए उत्पत्ति के विभिन्न साधनों जैसे भूमि, पूंजी, श्रम, साहस और संगठन की आवश्यकता होती है। वस्तु के उत्पादन में इन साधनों का प्रयोग करने से के लिए फर्म मुद्रा के रूप में जो कुछ भुगतान करती है उसे हम लागत कहते हैं। इसे हम दूसरे शब्दों में समझ सकते हैं। एक फर्म के द्वारा उत्पत्ति के समस्त साधनों को उनकी सेवाओं के लिए भुगतान किए गए लगान, मजदूरी, ब्याज, वेतन और सामान्य लाभ की योग को उत्पादन लागत कहा जाता है। आइए अब हम क्लासिफिकेशन ऑफ Cost को समझते हैं। तो यहाँ पर हम केवल अल्पकालीन लागतों के बारे में बात कर रहे हैं। इस वीडियो में हम मौद्रिक लागत, वास्तविक लागत, अवसर लागत के बारे में बात करेंगे। साथ ही जो अल्पकालीन विश्लेषण में जिन लागतों का काफ़ी महत्व होता है उनमें से कुल लागत, औसत लागत और सीमांत लागत, इनके बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले मौद्रिक लागत समझते हैं कि मनी Cost क्या होती है। उत्पत्ति के विभिन्न साधनों को उनकी सेवाओं के बदले में मुद्रा के रूप में जो भुगतान किया जाता है उसका योग ही मौद्रिक लागत कहलाती है। इसमें तीन प्रकार की लागतों को शामिल किया जाता है। नंबर वन स्पष्ट लागत, नंबर टू अस्पष्ट लागत, नंबर थ्री सामान्य लाभ। इन तीनों को हम पहले समझ लेते हैं। स्पष्ट लागतें वे लागतें होती हैं जिनका भुगतान फर्म या उत्पादक के द्वारा स्पष्ट रूप से उत्पत्ति के विभिन्न साधनों को किया जाता है, जैसे मजदूरी, लाभ, लगान, ब्याज इत्यादि। ये सब स्पष्ट लागतों की श्रेणी में आते हैं। नंबर टू अस्पष्ट लागत। अस्पष्ट लागतें ऐसी लागतें होती है जिनका भुगतान एक फर्म या उत्पादक के द्वारा स्पष्ट रूप से नहीं किया जाता है, वे अस्पष्ट लागतें कहलाती है। जैसे मान लीजिए कि जो फर्म है या उत्पादक है उसका स्वयं का भवन हो सकता है, स्वयं की पूंजी हो सकती है। अगर वह अपने फर्म का स्वयं प्रबंधक है तो वह हो सकता है कि उसका वह वेतन ना लेता हो, तो यह सब अस्पष्ट लागतें की श्रेणी में आएगी। नंबर थर्ड, सामान्य लाभ। सामान्य लाभ भी मौद्रिक लागत का ही का ही एक अंग है। सामान्य लाभ लाभ की वह राशि होती है जो कि एक फर्म को या एक उत्पादक को उस उद्योग विशेष में बने रहने के लिए आवश्यक होती है। यदि उस फर्म को या उद्योग विशेष को सामान्य लाभ की प्राप्ति नहीं होगी तो वह उस उद्योग विशेष को छोड़ देगा या उस उद्योग विशेष को बंद कर देगा। इस तरह से मौद्रिक लागतों में तीन तरह की लागतें होती है, स्पष्ट लागत, अस्पष्ट लागत और सामान्य लाभ। नंबर टू, वास्तविक लागत, रियल Cost. किसी वस्तु के उत्पादन में होने वाले कष्टों, प्रयत्नों, दुखों एवं त्याग को वास्तविक लागत कहते हैं। इसे मार्शल ने सामाजिक लागत भी कहा है। विद्यार्थियों, वास्तविक लागत से तात्पर्य यह है कि अगर मान लीजिए किसी वस्तु का उत्पादन करने के लिए श्रमिकों को परिश्रम करना पड़ता है, उन्हें कष्ट उठाना पड़ता है, त्याग करना पड़ता है, वह वास्तविक लागत होगी। अगर कोई पूंजीपति है, वह अपनी पूंजी का संचय करने के लिए वर्तमान का जो उपभोग है उसका वह त्याग करता है, उस पूंजी से जो उसको ब्याज मिलेगा उसकी वह प्रतीक्षा करता है। यह सब रियल Cost की कैटेगरी में आते हैं। विद्यार्थियों, वास्तविक लागत की कुछ आलोचना भी की गई है, क्योंकि वास्तविक लागत को मापना असंभव कार्य है। इसका कारण यह है कि श्रमिकों को जो कष्ट या त्याग होता है या अन्य साधनों को जो प्रतीक्षा करनी पड़ती है, उसका माप कैसे किया जाए, क्योंकि वह एक व्यक्तिगत और मनोवैज्ञानिक धारणा है। साथ ही वास्तविक लागत को मापना भी एक अव्यवहारिक है, क्योंकि वास्तविक जीवन में हम ये देखते हैं कि जिन कार्यों को करने के लिए श्रमिक कठोर परिश्रम करता है, उन कार्यों के लिए उन्हें कम मजदूरी दी जाती है, तो हम उसकी वास्तविक लागत को कैसे मेजर करें। इस तरह से वास्तविक लागत की कुछ आलोचनाएँ की गई हैं।
और इसके स्थान पर आधुनिक अर्थशास्त्रियों ने अवसर लागत की धारणा को विकसित किया है। तो अब हम अवसर लागत को समझते हैं। इसे वैकल्पिक लागत, हस्तांतरण लागत, हस्तांतरण आय या विस्थापित लागत इन आदि नामों से जाना जाता है। श्रीमती जॉन रॉबिन्सन ने ये कहा है कि उत्पादन के किसी साधन की इकाई को एक उद्योग में बनाए रखने के लिए जो मूल्य देना आवश्यक होता है, उसी मूल्य को उस साधन विशेष की हस्तांतरित आय या हस्तांतरण मूल्य कहते हैं। अवसर लागत की धारणा इस मान्यता पर आधारित है कि उत्पादन के जो साधन हैं वो काफ़ी सीमित हैं, इसलिए उनका वैकल्पिक प्रयोग किया जाता है, कई तरह का उपयोग किया जाता है। चूँकि साधन सीमित हैं और उनके वैकल्पिक प्रयोग होते हैं, इसलिए एक उत्पादक के सामने यह समस्या होती है कि वह उत्पादन साधनों का उचित चुनाव करे। वह उत्पादन के साधन विशेष का प्रयोग किस वस्तु के उत्पादन में करे। जब उत्पादक साधन विशेष का प्रयोग एक वस्तु विशेष के उत्पादन के लिए करता है तो वह दूसरी वस्तु के उत्पादन का त्याग कर देता है, क्योंकि एक वस्तु का वह उत्पादन करेगा उन साधनों से तो दूसरी वस्तु का उत्पादन नहीं करेगा, अर्थात दूसरी वस्तु के उत्पादन का वह त्याग करेगा, जिसका उत्पादन वह उस साधन विशेष से कर सकता था। यानी कहने का मतलब यह है विद्यार्थियों, अगर वह उन साधनों से ए नाम की वस्तु का उत्पादन करता है तो वह बी नाम की वस्तु का उत्पादन नहीं करेगा, अर्थात बी नाम की वस्तु के उत्पादन का वह परित्याग करेगा, क्योंकि वह साधन विशेष एक समय में केवल एक ही वस्तु विशेष का उत्पादन कर सकता है। एक साधन को हम दोनों वस्तु के उत्पादन कार्य में नहीं लगा सकते, इसलिए उत्पादक यह चुनाव करता है कि उस साधन विशेष को किस वस्तु विशेष के उत्पादन कार्य में लगाया जाए। हम एक एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं। मान लीजिए कि एक व्यक्ति, एक ड्राइवर टैक्सी भी चला सकता है, स्वयं की मोटर भी चला सकता है, ट्रैक्टर भी चला सकता है, जेसीबी चला सकता है और कार भी चला सकता है। इन सभी को वह ड्राइव कर सकता है, चला सकता है, लेकिन वन टाइम में इन सभी को वह एक साथ नहीं चला सकता है। अब मान लीजिए कि वह एक टाइम में कार चलाता है, तो कार के स्थान पर जो और भी दूसरी साधन हैं, ट्रैक्टर, बस, जेसीबी, उनको वह नहीं चलाएगा, केवल कार चलाएगा।
तो यहाँ पर हम देखें तो कार चलाने की जो अवसर लागत होगी वह मोटर चलाने का जो अवसर का वह परित्याग कर रहा है वह उसकी अवसर लागत होगी, क्योंकि यहाँ पर वह कार चला रहा है और मोटर नहीं चला रहा है। तो कार चलाने के लिए वह मोटर चलाने के अवसर का परित्याग कर रहा है, इसलिए यदि वह कार चलाता है तो उसको कम से कम इतना पारिश्रमिक, इतनी मजदूरी उसको अवश्य देना पड़ेगा कि वह मोटर चलाकर कमा सकता था या कार के अलावा दूसरे साधन को चलाकर कमा सकता था। आइए विद्यार्थियों, एक डायग्राम के द्वारा हम अवसर लागत को समझते हैं। इस डायग्राम में हम अवसर लागत को समझेंगे। यहाँ पर ओ एक्स एक्सिस पे एक्स वस्तु को और ओ वाई एक्सिस पे वाई वस्तु को दर्शाया गया है। यहाँ पर ए बी जो है उत्पादन संभावना रेखा है, जो कि एक्स और वाई वस्तु के उत्पादन के विभिन्न संयोगों को बतलाती है। मान लीजिए कि एक फर्म या उत्पादक बिंदु सी पर उत्पादन कार्य करती है, जहाँ पर वह एक्स वस्तु की ओ एम तथा वाई वस्तु की ओ के मात्रा का उत्पादन कर रही है। अब मान लीजिए कि जिन साधनों से वह सी बिंदु पर उत्पादन कार्य करती है, उन्हीं साधनों से, चूँकि साधन तो सीमित है, इसलिए वह उन्हीं साधन विशेष का उपयोग करती है और एक्स वस्तु की वह ज़्यादा इकाई का उत्पादन करना चाहती है। मान लीजिए कि वह डी बिंदु पर उत्पादन कार्य करती है, जहाँ पर वह एक्स वस्तु की ओ एन इकाई और वाई वस्तु की ओ एल इकाई उत्पादित करती है। यहाँ पर देखिए विद्यार्थियों, एक फर्म विशेष जो कि साधन विशेष का उपयोग करके एक्स वस्तु की एम एन इकाई में वृद्धि करती है, जिसको हमने ग्रीन वाले एरो से दिखाया है। एम एन एक्स वस्तु की इकाई में वृद्धि करती है, तो इसके लिए फर्म वाई वस्तु की उत्पादन की मात्रा में कमी करती है। वह कमी करेगी कितनी? के एल के बराबर में। इसको हमने रेड कलर के तीर से दिखाया है। इसका मतलब ये हुआ कि एम एन एक्स वस्तु की जो अवसर लागत है वह वाई वस्तु की के एल इकाई है, क्योंकि यहाँ पर एक उत्पादक एक्स वस्तु की एम एन इकाई में वृद्धि कर रहा है तो वह वाई वस्तु की के एल इकाई में कमी कर रहा है, अर्थात एम एन एक्स वस्तु की इकाई अधिक उत्पादित करने के लिए वाई वस्तु की के एल इकाई का वह त्याग कर रहा है। यही अवसर लागत है, अर्थात एम एन एक्स वस्तु की अवसर लागत जो है वह वाई वस्तु की के एल इकाई है। अब हम नंबर फोर पर कुल लागत टोटल Cost को समझते हैं। किसी वस्तु की निश्चित मात्रा उत्पादित करने के लिए उत्पादित सभी साधनों को मुद्रा के रूप में किए गए भुगतान मूल्यों का योग कुल लागत कहलाती है। कुल लागत दो प्रकार की होती है। नंबर वन, स्थिर या पूरक पूरक लागत, फिक्स्ड और सप्लीमेंट्री Cost. नंबर टू, परिवर्तनशील लागत, वेरिएबल Cost. इन दोनों लागतों को अब समझते हैं हम। नंबर वन, स्थिर या पूरक लागत। वे लागतें जिनको अल्पकाल में उत्पादन की मात्रा के साथ परिवर्तित नहीं किया जा सकता है। अल्पकाल में यदि फर्म का उत्पादन शून्य भी है तब भी स्थिर लागतें पूर्ववत बनी रहती है। जैसे फर्म की स्थिर पूंजी हो सकती है, मशीन हो सकती है, भूमि हो सकती है, भवन हो सकती है। इन लागतों को हम अल्पकाल में परिवर्तित नहीं कर सकते हैं। नंबर टू, परिवर्तनशील लागतें। वे लागतें जो कि अल्पकाल में उत्पादन की मात्रा के साथ परिवर्तित होती है, परिवर्तनशील लागतें कहलाती है। इन लागतों का उत्पादन की मात्रा के साथ प्रत्यक्ष एवं सीधा संबंध होता है। इस लागत को प्रोफेसर मार्शल ने प्रमुख लागत भी कहा है। जो वेरिएबल Cost होती है उसका संबंध उत्पादन की मात्रा के साथ में कैसा होता है? सीधा होता है, प्रत्यक्ष होता है। अगर उत्पादन की मात्रा बढ़ानी है तो वेरिएबल Cost को भी बढ़ाना पड़ेगा। जैसे श्रमिक हो सकते हैं, कच्चा माल हो सकता है, बिजली हो सकती है, ईंधन हो सकता है, यह सब परिवर्तनशील Cost की श्रेणी में आते हैं। इस तरह से विद्यार्थियों, जो टोटल Cost होती है वो दो तरह की होती है, टोटल फिक्स्ड Cost और टोटल वेरिएबल Cost. यहाँ पर आप देखिए, total cost equal to total fixed cost plus total variable cost, यानी जो कुल स्थिर लागत है और कुल परिवर्तनशील लागत है, इन दोनों को हम अगर जोड़ें तो हमें क्या मिलेगी, उस फर्म की कुल लागत प्राप्त होगी।
इसे हम एक डायग्राम के द्वारा समझते हैं। यहाँ पर हमने ओ एक्स एक्सिस पे उत्पादन की मात्रा और ओ वाई एक्सिस पे लागत को दर्शाया है। ओ एक्स एक्स के समानांतर देखिए एफ सी जो है, एफ सी है वह ओ एक्स एक्सिस के समानांतर है। वी सी कुल वेरिएबल Cost है और टी सी यहाँ पर कुल लागत है। F C total fixed cost है। यहाँ पर आप देखिए कि जो फिक्स्ड Cost है वह जीरो से, ये जो जीरो है यहाँ मूल बिंदु, इस मूल बिंदु से ऊपर यहाँ से एफ सी स्टार्ट होती है। इसका मतलब ये हुआ कि फर्म में उत्पादन कार्य जारी रहे या ना रहे, उस फर्म को यहाँ से यहाँ तक इतना उसको वहन करना ही होगा। और जबकि वेरिएबल Cost हम देखें तो वेरिएबल Cost इस जीरो से स्टार्ट होती है और ये यहाँ तक पहुँचती है। इसका मतलब है कि वेरिएबल Cost जो है उत्पादन की मात्रा के साथ साथ में बढ़ती है। यदि उत्पादन की मात्रा ओ क्यू है तो यहाँ पर वेरिएबल Cost हम देखें बी बिंदु पर है। अगर उत्पादन की मात्रा बढ़कर क्यू वन हो जाती है तो वेरिएबल Cost भी यहाँ से देखिए और ऊपर बढ़ गई है। इसका मतलब है कि जैसे जैसे उत्पादन की मात्रा बढ़ेगी वैसे वैसे परिवर्तनशील लागत जो है वो बढ़ेगी, लेकिन टोटल फिक्स्ड Cost जो है ये वाली लाइन ये ओ एक्स एक्स के समानांतर रहेगी। और आप ये ऊपर वाली जो कर्व देख रहे हैं ये टोटल Cost को बतलाती है। आइए अब हम अल्पकालीन औसत लागत को समझते हैं। अल्पकालीन औसत लागत के अंतर्गत हम दो तरह की लागतों को समझेंगे, औसत स्थिर लागत और औसत परिवर्तनशील लागत। औसत लागत को औसत कुल लागत भी कहा जाता है। इसे कुल लागत में उत्पादन की कुल मात्रा से भाग देकर प्राप्त किया जाता है। जो फर्म की टोटल Cost होती है उसमें उस फर्म का जो आउटपुट होता है उससे हम डिवाइड कर देते हैं तो हमको एसी प्राप्त हो जाती है, अर्थात average cost प्राप्त हो जाती है। इसी को एवरेज टोटल Cost भी कहा जाता है। आप फार्मूला के रूप में देखिए, एसी या उसको हम एटीसी भी बोलते हैं, एवरेज टोटल Cost भी बोलते हैं, equal to TC divided by Q X. यहाँ पर टीसी टोटल Cost को बतलाता है, क्यू एक्स जो है वह एक्स वस्तु की उत्पादन की मात्रा को बतलाता है, अर्थात आउटपुट को बतलाता है। इस T C divided by Q X को हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, इस तरह से T C sorry T F C divided by Q X plus T V C divided by Q X, क्योंकि टी सी जो होता है यानी टोटल Cost जो होती है वह है टोटल फिक्स्ड Cost ये वाली और टोटल वेरिएबल Cost, इन दोनों का योग होती है। इसलिए हम इस T C divided by Q X को इस तरह से ही हम लिख सकते हैं। यहाँ पर हम औसत स्थिर लागत को समझते हैं। कुल स्थिर लागत को वस्तु की उत्पादित कुल मात्रा से भाग देने पर जो भागफल प्राप्त होता है उसे औसत स्थिर लागत कहा जाता है। इसे प्रति इकाई स्थिर लागत भी कहते हैं। इसको हम फार्मूला के रूप में देखिए आप, ए एफ सी यानी average fixed cost equal to T F C total fixed cost divided by Q X. Q X यहां पर उत्पादन की मात्रा को बतला रहा है और T F C total fixed cost को बतलाता है। नंबर टू, औसत परिवर्तनशील लागत। कुल परिवर्तनशील लागत को वस्तु की उत्पादित कुल मात्रा से भाग देने पर जो भागफल प्राप्त होता है उसे औसत परिवर्तनशील लागत कहा जाता है। इसे प्रति इकाई परिवर्तनशील लागत भी कहते हैं। फार्मूला के रूप में आप देखिए यहाँ पर A V C equal to T V C divided by Q X. यहाँ पर A V C average variable cost को बतलाता है और T V C total variable cost को बतलाता है और क्यू एक्स वस्तु की उत्पादित मात्रा को बतलाता है। जो टोटल वेरिएबल Cost होती है वह उत्पादन का फलन होता है। ये हमने रेड लाइन से यहां पर लिखा है, आप इसको देखिए। T V C equal to F Q, total variable cost equal to F Q. इसका मतलब ये है कि अगर उत्पादन की मात्रा जो कि क्यू है, उत्पादन की मात्रा अगर बढ़ाना है तो टोटल वेरिएबल Cost भी बढ़ेगी। उत्पादन की मात्रा अगर कम करना है तो टोटल वेरिएबल Cost भी कम हो जाएगी।
अब हम सीमांत लागत को समझते हैं, marginal cost को समझते हैं। वस्तु की एक अतिरिक्त इकाई का उत्पादन करने से कुल लागत में जो वृद्धि होती है उसे सीमांत लागत कहते हैं। फार्मूला के रूप में हम इसको इस तरह से देख सकते हैं, M C equal to T C N minus T C N minus one. यहाँ पर एम सी जो है ये marginal cost को बतलाता है और टी सी एन, ये भी देखिए आप यहाँ पर हमने लिखा है टी सी एन, ये एन बी इकाई की कुल लागत को बतलाती है और T C N minus one ये एन माइनस वन बी इकाई की लागत को बतलाती है। यहाँ पर, यहाँ पर ये एन लिखा हुआ है, स्मॉल एन, ये एन माइनस वन है, इसको आप एन माइनस पढ़ेंगे, एन माइनस वन पढ़ेंगे। तो ये जो T C N minus one है ये एन माइनस वन बी इकाई की कुल लागत को बतलाती है। इस तरह से अगर फर्म की हमको marginal cost निकालनी है तो हम कैसे निकालेंगे, एन बी इकाई की टोटल Cost में से एन माइनस वन बी इकाई की टोटल Cost को माइनस कर देंगे तो हमें marginal cost प्राप्त हो जाएगी। जैसे मान लीजिए N equal to, N equal to, N equal to ten मान लेते हैं हम कि टेन इकाई, दस इकाइयों की कुल लागत जो है वह सौ रुपए है और एन माइनस वन यानी एन का मान तो हमने दस मान लिया है तो उसमें से माइनस को वन कर, माइनस वन करेंगे तो बचेगा कितना, नाइन, यानी नौ इकाइयों की कुल लागत जो है वह नब्बे है। तो marginal cost कितनी होगी, टेन हो जाएगी, क्योंकि एन बी इकाई की यानी दस इकाइयों की टोटल Cost जो है वह सौ है और एन माइनस वन बी इकाई की टोटल Cost जो है वह नब्बे है, तो marginal cost जो होगी वह टेन होगी। विद्यार्थियों, average cost, marginal cost, इन सबका अल्पकाल की अवधि में कीमत निर्धारण में बहुत महत्व होता है। अभी हमने ये जो सभी लागतें पढ़ा, इन सभी लागतों को हम एक रेखा चित्र के माध्यम से समझ लेते हैं कि ये किस तरह से बनते हैं। इस रेखा चित्र में देखिए, ओ एक्स एक्सिस पे हमने उत्पादन की मात्रा को दर्शाया है और ओ वाई एक्सिस पे प्रति इकाई लागत को दर्शाया है। यहाँ पर A F C, average fixed cost. Average fixed cost देखिए ये ऊपर से नीचे की ओर गिरते हुए होता है, लेकिन गिरता तो है लेकिन यह ओ एक्स अक्ष को स्पर्श नहीं करता है। A V C curve, average variable cost curve जो है यह यू आकार का होता है। ए सी कर्व जो है यह भी यू आकार का होता है। और एम सी कर्व जो है, एम सी जो कि आप डॉट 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 आप देख रहे हैं ये वाला एम सी कर्व, यह एम सी कर्व नीचे से ऊपर की ओर उठते हुए होता है और इस एसी कर्व को, एसी कर्व को, इस एसी कर्व को आर बिंदु पर यह नीचे से काट रहा है। यानी एमसी कर्व जो होता है वह एसी कर्व को एकदम न्यूनतम बिंदु, न्यूनतम बिंदु पर काटता है। यहाँ पर न्यूनतम बिंदु कौन सा है? आर बिंदु। और आर बिंदु के बाद हम देखें तो एसी जो है वो ऊपर की ओर बढ़ रही है, अर्थात एमसी कर्व यानी marginal cost कर्व जो है वो एसी कर्व को न्यूनतम बिंदु पर काटता है। तो इस lecture video में हमने अल्पकालीन लागतों के बारे में अध्ययन किया। मुझे आशा है कि आपको यह लेक्चर समझ में आया होगा। अगर आपको एक बार में समझ में नहीं आता है तो बार-बार आप इसको रिपीट करके इस लेक्चर को देखें, ध्यान से समझें। इस lecture video को देखने के लिए, सुनने के लिए आप सभी को धन्यवाद। और आपसे एक आग्रह है कि आप इस वीडियो को लाइक एवं शेयर ज़रूर करें ताकि मेरे नए-नए वीडियो तत्काल आप तक पहुंच सकें। Thank you.